स्टार्ट करते हैं। ओके, तो आज का हमारा टॉपिक है पीवी रेशियो के ऊपर। तो पीवी रेशियो क्या होता है इसके बारे में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे, then we will talk about कि किस तरीके से उसको इम्प्रूव किया जा सकता है, है ना, और जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा। हालांकि यहाँ पे मैंने कोई डायग्राम नहीं बनाया है, बनाना पॉसिबल भी नहीं है पीडीएफ में, बट इसको समझने की कोशिश करेंगे इसके डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, क्या होता है ये और कैसे काम करता है, क्यों हम लोग इसको बनाते हैं, ये हम लोग करेंगे। ठीक है, so profit volume ratio as you can see in the screen. So PV ratio, margin of safety and the angle of incidence are important financial metrics used in cost volume profit CVP analysis इसको बोलते हैं। अब मैनेजमेंट अकाउंटिंग टेक्निक, ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग की टेक्निक है जहां पे हम चीजों को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। आप ये क्या है, जैसे जैसे हम लोग करेंगे आपको समझ में आता जाएगा। These metrics provide insights into a company's profitability and risk associated with its operations. ठीक है, तो ये आपको क्या प्रोवाइड करता है, इससे आपको पता चलता है कि कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो कैसी है या कैसी होने वाली है इन फ्यूचर, आप उसको भी थोड़ा बहुत प्रिडिक्ट कर सकते हो। साथ ही साथ जो आप ऑपरेशंस कर रहे हो उसके नाकाम होने के क्या क्या रिस्क हैं। अगर आप जो एक्टिविटी कर रहे हो अगर आप उसमें सफल नहीं हो पाते हो तो उस केस में कौन कौन से रिस्क हैं जो आपको झेलने पड़ सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है profit volume ratio. Profit volume ratio का मतलब क्या होता है, पीवी रेशियो का मतलब क्या होता है? तो PV ratio is a kind of ratio जहां पे आपको पता चलता है कि जो आपका मार्जिन है और सेल्स रेवेन्यू है, ठीक है ना, उसमें एक रिलेशनशिप होता है। जैसे कि सपोज आपने किसी 1.5 लाख के सामान को आपने 2,10,000 रुपए में, 2,10,000 रुपए में बेचा मान लो, तो यहाँ पे Clear cut 60,000 का प्रॉफिट है।
Yes.
तो जो आपका प्रॉफिट है, जो मार्जिन है, प्रॉफिट मार्जिन है, वो कितने कितने का हो गया, वो तकरीबन 60,000 का हो गया, है ना। सो ये जो है आप अब क्या है कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी, यहाँ पे देखना एक और वर्ड का इस्तेमाल हुआ, margin of safety.
Yes.
Margin of safety का मतलब आप इस तरीके से समझ सकते हो कि ये जो 60,000 है, मान लो अगर आप इन फ्यूचर में जाकर के उस प्रोडक्ट की प्राइसेस को कम करते हो, ठीक है ना, सपोज उसकी प्राइसेस को कम करके आपने कुछ एक वैल्यू पे ला दिया, तो उस केस में आप कितना तक आप लॉस झेल सकते हो। पहले वाले में तो आपको 60,000 रुपए का प्रॉफिट हो गया, दूसरे वाले को सपोज आपने थोड़ा और कम दाम में बेचा, तो जो दूसरे वाले में प्रॉफिट हुआ वो थोड़ा सा और कम हुआ। कभी कभी क्या होता है कि हम लोगों को स्टॉक सेल करने के लिए कभी कभी जो उसका जो प्राइस है वो एकदम मिनिमल रख करके भी हम लोग उसको बेच देते हैं बिना प्रॉफिट अर्न किए, क्योंकि हम चाहते हैं कि सिर्फ जो हमारा कॉस्ट है वो ही कम से कम चला है, क्योंकि अगर कॉस्ट भी नहीं आएगा तो दोबारा हम कैसे बनाएंगे।
Yes.
तो ये जो होता है ना, तो फिर वहां पे आपको क्या हो जाएगा, वहां पे उस चीज में देखिएगा आपको फिर लॉस होने लगेगा, या कई बार लॉस रख करके भी सामान को बेच दिया जाता है कि चलो कुछ तो आएगा, है ना। तो उस केस में क्या होता है कि आपका जितना प्रॉफिट पहले हुआ हुआ रहता है वो आपका मार्जिन है। अब उसमें आप कितना तक आप संभाल सकते हो, कितना तक आप ला सकते हो, वो आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी हो जाएगा। मतलब 60,000 रुपए तक का सामान लो आपको प्रॉफिट है ओवरऑल, तो 60,000 रुपए तक ही लॉस आप जो झेल सकते हो ना, क्योंकि उससे ज्यादा अगर होगा तो फिर तो आपका जो एक्चुअल जो कॉस्ट है वो भी आपका रिकवर नहीं हो पाए।
समझ रहे हो? सो मार्जिन ऑफ सेफ्टी में वो आ जाएगा। यहाँ पे एक टर्म है देखो, ब्रेक इवन एनालिसिस, ये भी बहुत अच्छा है। ये यहाँ पे क्या होता है कि जो रेवेन्यू है और जो कॉस्ट है वो दोनों का दोनों जो है सेम हो जाता है, ब्रेक इवन हो जाता है, ठीक है। एक एक करके करेंगे तो समझ में आएगा। So profit volume ratio, the PV ratio also known as the contribution margin ratio measures the relationship between a company's contribution margin and its sales revenue. आपने कितना कंट्रीब्यूट किया है और आपने कितना उस सामान को किस प्राइस में आपने बेचा है, सेल्स रेवेन्यू, ठीक है, उन दोनों के रिलेशन को दर्शाता है पीवी रेशियो, है ना। रेशियो है इस तरह का। सो रेशियो आप समझते हो ना, 3:2, 4:5 इस तरीके से करके। तो आपका जो Contribution होगा और सेल होगा, दोनों के बीच का रिलेशन दर्शाता है पीवी रेशियो, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ sir. Cost of sales minus cost of product, है ना?
Right. So it helps in assessing the impact of changes.
बराबर।
It helps in assessing the impact of changes in sales volume on a company's profitability. ठीक है, तो कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो कैसी होगी अगर आपका चेंज इन सेल्स होता है। मतलब जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, सेल में चेंज कब होगा, जब आप अपने प्रोडक्ट के प्राइसेस को कम दाम में बेचोगे, है ना। तो सेल अब कभी कई कई बार क्या होता है कि सीजनल होता है, कोई प्रोडक्ट सीजनली बहुत ज्यादा बिकता है, कोई प्रोडक्ट सीजनली कम बिकता है। तो उस केस में जो आपका ओवरऑल जो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी होगी वो आपके सेल्स के अकॉर्डिंग जो है क्या उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ रहा है वो दर्शाता है पीवी रेशियो। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है, सबसे पहला इंपॉर्टेंस यहाँ पे बताया गया है ब्रेक इवन एनालिसिस, ठीक है। So PV ratio is crucial in determining the break even point. एक minute. So PV ratio is crucial in determining the break even point. PV ratio बहुत जरूरी होता है अगर आपको ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है, which is the level of sales, ठीक है ना। यहाँ पे देखो ध्यान से, which is the level of sales at which a company neither makes a profit nor incurs a loss. Suppose आपका 60 लाख रुपए का आपने खर्चा किया है, कोई भी एक फिगर ले लो आप, 60 लाख रुपए का आपका खर्चा हुआ है। अब 60 लाख रुपए आपने सेल्स रेवेन्यू से कमा लिया है, ठीक है। तो जितना आपका कॉस्ट था उतना तो आपने कमा लिया, अब उससे ज्यादा जो भी होगा वो आपका प्रॉफिट है, है ना।
यस।
लेकिन जितना आपका कॉस्ट था जब आपने उसको कमा लिया तो उसको आप क्या बोलेंगे, उसको आप बोलेंगे ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है ना। ये जो आपका इवन हो गया, दोनों आपका खर्च और इनकम दोनों का दोनों इवन हो गया है, ठीक है। उस पॉइंट को जब वो क्रॉस कर जाएगा, वो जो पर्टिकुलर पॉइंट होगा उसको हम लोग बोलेंगे ब्रेक इवन पॉइंट। अब उससे ज्यादा जितना भी होगा वो आपका प्रॉफिट कहलाएगा, ठीक है। सो ब्रेक इवन एनालिसिस करने के लिए कि कहाँ पे किस कौन सा पॉइंट है हमारा, कितना ज्यादा हमारा मार्जिन हुआ है, ये सब पता करने के लिए हम लोग ब्रेक इवन एनालिसिस जो है वो करते हैं। तो PV ratio is crucial in determining the break even point, which is the level of sales at which company neither makes a profit, जहां पे कंपनी को ना ही प्रॉफिट होता है ना ही किसी तरह का लॉस होता है। आपका सपोज 10 लाख रुपए आपने खर्च किया है, उतना अगर आपने कमा लिया तो आपको उस पॉइंट पे ना ही प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस हुआ, तो वो जो पॉइंट होगा वो आपका कहलाएगा ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है।
यस।
उसके बाद है प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस। पीवी रेशियो का इस्तेमाल हम लोग प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस करने के लिए करेंगे, कितना प्रॉफिट है, कैसा प्रॉफिट चल रहा है, आने वाले समय में कैसा हो सकता है। कई बार प्रिडिक्शन के काम में भी थोड़ा बहुत आ जाता है। सो प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस हम लोग करते हैं।
Yes.
It aids in evaluating the profitability of different products, sales territories and customer segment, है ना। अब आप इन सब चीजों को, जो प्रॉफिटेबिलिटी आपकी होगी वो क्वार्टर वाइज भी हो सकता है, ईयरली वाइज भी होता है, हाफ ईयरली वाइज भी हो सकता है। तो आप ना इसको सेगमेंटाइज कर रहे हो, आप बांट दे रहे हो, ठीक है। सपोज नॉर्थ इंडिया में कोई प्रोडक्ट आपका सेम बहुत ज्यादा चला, लेकिन सेम प्रोडक्ट आपका साउथ इंडिया में उतना नहीं चल पाया, है ना।
Yes.
तो यहाँ पे टेरिटरीज की बात की जा रही है, जो सेल टेरिटरी है, पंजाब में यहाँ इतना हुआ, यूपी में इतना हुआ, है ना, बॉम्बे में इतना हुआ। तो इस तरीके से करके आप जो है, सॉरी महाराष्ट्र में इतना हुआ, बॉम्बे तो जस्ट एक शहर हो गया। सो आप टेरिटरी वाइज जो है आप अपना प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस कर सकते हो with the help of PV ratio. तीसरा है प्राइसिंग डिसीजन। तो ये जो रेशियो निकल करके आता है, इसके बेसिस पे हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि मेरा प्राइस जो है प्रोडक्ट का क्या होगा, ठीक है। सो प्राइसिंग डिसीजन में भी ये काफी हेल्प करता है। So companies can use the PV ratio to set selling prices by considering desired profit of margin. आपका प्रॉफिट मार्जिन आप कितना चाहते हो, आपके डिजायर्ड के अनुसार आप अपने प्रोडक्ट के प्राइसेस को सेल उसी प्राइस पे बेच सकते हो। आप ये डिसाइड कर सकते हो कि किस प्राइस पे मैं कितना बेचूंगा। अगर आप चाहते हो कि मेरा प्रॉफिट मार्जिन 30% या 40% हो, हालांकि लोग उसको खरीदने भी चाहिए, ऐसा नहीं कि बस आपने प्राइस रख दिया। आपको बहुत सारे फैक्टर्स का ध्यान रखना पड़ता है, लोगों की अफोर्डेबिलिटी, किस जगह में आप बेच रहे हो, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन आप अपने प्रॉफिट मार्जिन के अकॉर्डिंग प्राइस को सेट कर सकते हो, ठीक है।
Yes.
सो प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो ये हो गया। अब इसको कैसे इंप्रूव करेंगे, ways to improve PV ratio. So increase selling prices. अगर आपको पीवी रेशियो को अपना इंक्रीज करना है, आपका कंट्रीब्यूशन जो है आपके सेल्स रिवेन्यू का अकॉर्डिंग अगर आपको उसको इंक्रीज करना है तो आपको अपनी सेल्स रिवेन्यू को बढ़ाना होगा, है ना, आपको अपनी सेलिंग प्राइसेस को बढ़ाना होगा, right. So raising the selling prices per unit, हर एक यूनिट की प्राइसेस अगर आप बढ़ा दोगे while keeping variable cost constant, जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है, जो खर्चा आपका इधर उधर से हो रहा है, जो फिक्स्ड कॉस्ट नहीं है, उसको अगर आप कांस्टेंट रखोगे, फिक्स रखोगे, हालांकि मुश्किल है रख पाना, बट अगर आप रखते हो, अगर बढ़ता भी है तो कितना ही बढ़ेगा, थोड़ा बहुत बढ़ेगा, तो उस केस में आपका पीवी रेशियो क्या होगा, बढ़ेगा। जब आपका सेलिंग प्राइस पर यूनिट आपका बढ़ रहा है और आपका वेरिएबल कॉस्ट मतलब हिसाब से है, फिक्स्ड ही है एक तरीके से, तो उस केस में आपका पीवी रेशियो इंक्रीज होगा। दूसरा है कॉस्ट रिडक्शन। अब जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है, यहाँ पे आप कॉस्ट को आप रिड्यूस कर दोगे, सेलिंग प्राइस चलो जो है वही रहा, लेकिन जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है आपने उसको कम कर दिया, तो उस केस में भी आपका पीवी रेशियो बेहतर हो जाएगा।
मतलब इधर वे अराउंड है, ठीक है ना। So reducing variable cost easy through bulk purchasing, है ना। आपने बल्क में सामान किसी को बेचा, बहुत ज्यादा सामान आपने एक बार में बेच दिया, तो उस केस में जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है वो काफी कम जाता है। अब जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या है, वेरिएबल है। आपको अगर किसी सामान को दिल्ली से बॉम्बे लेके जाना है तो ज्यादा खर्च पड़ेगा, लेकिन अगर आपको उसी सामान को दिल्ली से यूपी लेके जाना होगा, यूपी के किसी शहर में, गाजियाबाद ले लो या कहीं भी ले लो, तो उस केस में आपका वेरिएबल कॉस्ट जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो कम पड़ेगा, ठीक है ना। सो वेरिएबल कॉस्ट, अब देखो जब आपने बल्क में सामान बेच दिया, सपोज 1 लाख यूनिट किसी का बेच दिया बॉम्बे में, मान लो बॉम्बे में बेचा, तो आपको एक ही बार में आपने 1 लाख यूनिट भेज दिया।
हम्म हम्म।
अब मान लो कोई कंपनी है जो कि 10-10 हजार करके 10 बार खरीद रही है, तो 10-10 हजार करके जब 10 बार खरीदेगी तो आपको सामान भी तो 10 बार भेजना पड़ेगा ना, तो उस केस में आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज्यादा हो जाएगा, राइट।
यस। 10 वाले। Yes yes.
सो आपको अपने वेरिएबल कॉस्ट को रिड्यूस करना होगा तो ही आप अपना पीवी रेशियो इंक्रीज कर सकते हो। तो बल्क में आपने कर दिया, या फिर improving cost efficiency can help in PV ratio. Cost efficiency इन्हीं सब चीजों से होगी, जो अननेसेसरी खर्च है उसको आपको कम करना पड़ेगा। तीसरा पॉइंट है change product mix. Product mix में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, तो आप उसको में बदलाव करके, मतलब यहाँ पे आपका प्राइस हो जाएगा, पब्लिसिटी हो जाएगा, बहुत सारी चीजें हैं। सो उसमें आप बदलाव करके आप अपना पीवी रेशियो ठीक कर सकते हो। आपने अगर सपोज एडवर्टीजमेंट के ऊपर कम खर्चा किया तो आपका कॉस्ट कमेगा, कॉस्ट कमेगा और आपने सेलिंग प्राइसेस बढ़ा दी, तो उस केस में भी आपका पीवी रेशियो इंप्रूव हो जाएगा। So focus on selling products with higher contribution margins to improve the overall PV ratio, ठीक है। तो जो हायर कंट्रीब्यूशन, जहां पे आपका कंट्रीब्यूशन काफी ज्यादा है, उस केस में अगर आप उसको ज्यादा प्राइस में करके बेचोगे, आप प्रोडक्ट को सेल करोगे, तो उस केस में जो आपका पीवी रेशियो है ओवरऑल, ठीक है ना, इंडिविजुअली तो नहीं, ओवरऑल आपको देखने को मिलेगा कि ये इंप्रूव हुआ है। लेकिन ये आइडियल मेथड नहीं है। सबसे आइडियल मेथड है पहला वाला, इंक्रीज सेलिंग प्राइसेस, दूसरा है कॉस्ट रिडक्शन, तीसरा वाला उतना आइडियल नहीं है क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी हो जाता है, क्योंकि आपका कंट्रीब्यूशन मार्जिन भी वेरी करता है या चेंज होते रहता है समय के साथ साथ। आपका रॉ मटेरियल किस टाइम पे किस प्राइस पे मिलेगा कुछ पता तो है नहीं। अभी अगर कोई चीज सस्ता मिल रहा है, हो सकता है आने वाले समय में वो महंगा मिले, तो आपका कंट्रीब्यूशन मार्जिन कभी भी फिक्स नहीं हो सकता, ठीक है।
हाँ,
तो ये एक तरीका हो
किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए सीजन में अगर कोई कोई प्रोडक्ट बाय कर, सीजन में कोई भी प्रोडक्ट बाय करते हैं ना, तो वहाँ पर सस्ता मिलता है, और अनसीजनल बाय करते हैं तो उसमें थोड़ा महंगा मिलता है।
क्या महंगा मिलता है, सिंपल सी बात है, ठीक है।
हाँ।
चौथा पॉइंट है इंक्रीज सेल्स वॉल्यूम। आपको अपने सेल्स वॉल्यूम को बढ़ाना होगा। सो ये थोड़ा बहुत सेम ही मैच लग रहा है सुनने में पहले वाले की तरह। यहाँ पे पहले वाले में प्राइसेस बढ़ा दिया गया था, नीचे वाले में वॉल्यूम बढ़ाने की बात की जा रही है। तो कई बार वॉल्यूम बढ़ाने के लिए हम लोग प्राइसेस को थोड़ा सा कम कर देते हैं ताकि हम मार्केट को हम लोग पेनेट्रेट कर सकें, ठीक है ना। अब जैसे कि इसका एप्पल वाला एग्जांपल मैं देता हूँ, सैमसंग का फोन अगर देखा जाए तो उसकी सेल्स वॉल्यूम बहुत ज्यादा है, है ना। सेल्स वॉल्यूम बहुत ज्यादा है, दोनों कंपनी तकरीबन एक जैसी है, दोनों का प्रॉफिट भी काफी काफी सिमिलर बोलना गलत होगा, एप्पल का काफी ज्यादा है। मतलब सपोज कि सैमसंग का 2 फोन या 3 फोन खरीद के जो कंपनी को प्रॉफिट होता है, एप्पल का सिर्फ एक फोन अगर आप वो बेच देती है तो उसको उतना प्रॉफिट हो जाता है। तो वहां पे उन लोगों ने क्या किया है, वहां पे उन लोगों ने सेलिंग प्राइसेस जो है उसको काफी बढ़ा करके रखा हुआ है, है ना। और यहाँ पे सैमसंग क्या कर रही है, यहाँ पे सैमसंग कर रही है कि अपने सेल्स वॉल्यूम को बढ़ा रही है, वो एक की जगह 3 यूनिट बेच रही है, उसके प्राइसेस भी कम है, समझ रहे हो।
हम्म।
तो दोनों वाइस वर्सा है एक तरीके से, एक जगह में आप प्राइसेस बढ़ा रहे हो, दूसरे में आप वॉल्यूम बढ़ा रहे हो। So increasing sales volume can lead to higher total contribution and a better PV ratio, ठीक है। सो ये भी हो जाएगा। दूसरा पॉइंट है मार्जिन ऑफ सेफ्टी।
ठीक है।
सिग्निफिकेंस करेंगे, सिग्निफिकेंस क्या है इसका मार्जिन ऑफ सेफ्टी का? So the margin of safety represent the context to which actual sales exceeds the break even point, ठीक है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी में क्या रिप्रेजेंट किया जाता है, वो पॉइंट जहां पे जो आपका एक्चुअल सेल्स है वो ब्रेक इवन पॉइंट को क्रॉस कर जा रहा है। मैंने कहा था ना 10 लाख रुपए का आपने खर्च किया है, 10 लाख रुपए आपको जो है ऑलरेडी इनकम हो चुका है, आपने रेवेन्यू जनरेट कर दिया है, वो आपका ब्रेक इवन पॉइंट हो गया। उससे ज्यादा जितना भी होगा वो आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, वो प्रॉफिट मार्जिन नहीं है, वो मार्जिन ऑफ सेफ्टी है। मतलब अगली बार जब आप उसको कम दाम में बेचोगे तो जितना आपने ज्यादा कमाया है उतना तक आप लॉस आप बेयर कर सकते हो, क्योंकि वो आपका कॉस्ट नहीं है, वो आपका एक्स्ट्रा मनी है, एक्स्ट्रा प्रॉफिट है जो आपने कमाया है, ठीक है।
मार्जिन
सो ब्रेक इवन पॉइंट से जितना भी ज्यादा आप पैसा कमाओगे वो सारा का सारा पैसा as a margin of safety आप उसको बता सकते हो कि वो मेरा मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, ठीक है। It measures the company's ability to absorb a decline. देखो बोला गया it measures the company's ability to observe a decline in sales force, ठीक है, बिफोर इनकरिंग लॉसेस। लॉसेस आपको इनकर होने के पहले या जब भी लॉसेस इनकर होने लगेगा तो आपको पता रहेगा कि इतना तक मैं लॉस झेल सकता हूं, इससे ज्यादा अगर झेलूंगा तो मेरा कॉस्ट भी रिकवर नहीं हो पाएगा, है ना। तो कंपनी की जो एबिलिटी है अपने डिक्लाइन को, मतलब देखो डिक्लाइन के बाद ही लॉस होगा ना, पहले तो कमेगा, कमते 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 इतना कम जाएगा कि अब आपको लॉस होने लगेगा, है ना। तो जहां तक कमेगा लॉस, जिस जगह से होना आपका स्टार्ट होगा, मतलब 10 लाख रुपए से कम में अगर आपका टोटल रेवेन्यू हो गया तो इसका मतलब है कि आपको लॉस है, क्योंकि आपको बनाने में ही खर्च 8 लाख रुपए पड़ा था, सॉरी 10 लाख रुपए पड़ा था। तो अगर आपने 15 लाख रुपए में उस सामान को बेचा है तो 5 लाख रुपए तक का आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, आप 5 लाख रुपए तक का लॉस आप झेल सकते हो। प्राइसेस अगर घटती रही घटती रही, आपका रेवेन्यू घटता रहा तो भी 5 लाख रुपए तक आप झेल सकते हो। लेकिन 5 लाख रुपए से नीचे जैसे ही हो जाएगा, जैसे ही वो 10 लाख से नीचे हो जाएगा, 5 लाख का लॉस आपका पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा, तो उस केस में फिर आपको लॉस होने लगेगा।
Yes.
तो ये जो 5 लाख रुपए है यही आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, ठीक है। तो कितना आप एब्जॉर्ब कर पा रहे हो लॉस,
You can earn good.
ठीक है किशन,
मैं बोला कि जो 5 लाख रुपया बचता है ना, उसमें वो अर्न कर सकते हैं ऐसा, है ना।
5 लाख रुपए अर्न कर सकते
5 लाख रुपया जो उनका जो हाँ मतलब प्रॉफिट जो बचता है 10 लाख का जैसे प्रोडक्ट है 15 लाख में वो बिकने वाला है। ठीक है, तो 5 लाख का जो प्रॉफिट है वो हो सकता है उनको। ऐसा मैं कहना चाह रहा हूँ।
थोड़ा सा आप दूसरे लाइन में चले गए लग रहा है, बट कोई नहीं। देखिए 10 लाख रुपए आपके पास थे, 10 लाख रुपए में आपने सामान बनाया। अब 10 लाख रुपए के सामान को आपने 15 लाख में बेचा है, सारे सामान को तो नहीं, बट जितना भी बेचा उसमें 15 लाख रुपए तक का सबका सपोज आपका प्रॉफिट हो गया है।
हाँ हाँ। हम्म
तो 15 लाख रुपए जो आपका प्रॉफिट हुआ है, तो आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो कितने का है?
हम्म।
वो आपका तकरीबन आपका 5 लाख रुपए का है, क्योंकि 10 लाख रुपए तो आपको उस सामान को बनाने में ही खर्च हुआ था, है ना।
Yes yes yes.
ये जो 5 लाख रुपए है, सपोज इस टाइम पे आपने सामान को बेचा इसलिए आपको 15 लाख रुपए तक का हुआ है।
हाँ।
अनसीजनल जब आप उस चीज को बेचोगे या किसी कारण से अगर उसकी प्राइसेस ड्रॉप होने लगी, तो घटते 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 आपका प्राइस क्या हो जाएगा, इस पॉइंट पे आ जाएगा जहां पे आपको लॉस होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाएंगे।
हम्म हम्म।
तो जब आपका प्राइस घट रहा है तो 5 लाख रुपए में से ही तो वो निकलेगा ना।
यस।
सपोज आपने प्राइसेस कम कर दी तो जो बैलेंस होगा, जो आपका पैसा जो बैलेंस होगा वो आपका 5 लाख रुपए से ही बैलेंस होता जाएगा, घटते जाएगा घटते जाएगा घटते जाएगा, और घटते घटते जैसे ही वो 10 के ऊपर पहुंच जाएगा, आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी खत्म हो गया है।
ओके। हाँ हाँ। बढ़ता जाएगा।
अब उससे ज्यादा अगर आप कम दाम में बेचोगे या उसके बाद भी अगर आप बेचते रहोगे लॉसेज में, तो उस केस में आपको पक्का है कि आपको लॉस होना ही है। ठीक है। So margin of safety is like जो एक्स्ट्रा इनकम आपको हो जा रहा है आपके ब्रेक इवन पॉइंट के बाद, मतलब आपका सेल्स और रेवेन्यू, सॉरी सेल्स रेवेन्यू और आपका कंट्रीब्यूशन जो आपका खर्च है वो जब सेम हो जाएगा, उसके बाद आपका जो भी इनकम होगा वो आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी आप कह सकते हो। ठीक है।
Yes yes Yes.
<clears throat> Importance इसका क्या है मार्जिन ऑफ सेफ्टी का? Risk assessment, higher margin of safety implies lower risk. ठीक है, सही बात है, अगर आपके पास ज्यादा पैसा होगा तो आपके पास रिस्क भी कम होगा। ज्यादा margin of safety implies lower risk as the company can withstand.
Yes.
वो कंपनी क्या कर सकती है, खड़ी रह सकती है जब उसके सेल में डिक्रीज होगा फिर भी, विदाउट बिकमिंग अनप्रॉफिटेबल। अनप्रॉफिटेबल कब होगा? जब उसका इनकम 10 लाख से कम हो जाएगा। लेकिन 10 लाख के ऊपर तक उसका जितना भी इनकम है उतना तक कंपनी क्या है, विथ स्टैंड कर सकती है लॉसेस के साथ, सेल के डिक्रीज होने के साथ भी उसके साथ वो क्या कर सकती है, खड़े रह सकती है अपने स्टैंड के साथ बिना प्रॉफिटेबल हुए। ठीक है, अनप्रॉफिटेबल मतलब 10 लाख रुपए तक, उससे ज्यादा कुछ भी अगर बचेगा एक साल में तो वो उसका प्रॉफिट ही है एक तरीके से। ठीक है, दूसरा है इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस।
हम्म
ठीक है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी अगर ज्यादा होगा तो जो इन्वेस्टर होगा उसको भी सही लगेगा। हम लोग जब शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी हम लोग चेक करते हैं कि उसके पास कितना पैसा है बर्न करने के लिए।
कितना पैसा है बर्न करने के लिए।
Yes sir.
मेरा अगर 10 लाख रुपए का इनकम है, 5 लाख रुपए में अगर सिर्फ एडवर्टीजमेंट पर खर्च कर दूं तो आप पैसा क्या कर रहे हो, आप बर्न कर रहे हो, जला रहे हो। अब लोगों, इससे फायदा ये होता है कि लोगों को दिखता है, दिखता है तो ज्यादा बिकता भी है, जो दिखता है वही बिकता है, काफी फेमस लाइन भी है।
Yes sir.
सो इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस भी देखने को मिलता है अगर मार्जिन ऑफ सेफ्टी बेहतर हो तो। A large margin of safety can boost investor confidence, ठीक है, इंडिकेटिंग फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। इसके कारण से आपका जो बिजनेस है उसमें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी आपको देखने को मिलेगा। कैलकुलेशन, मार्जिन ऑफ सेफ्टी हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे? Actual sales minus break even sales divided by actual sales, ठीक है। सपोज 15 लाख का आपका एक्चुअल सेल है, ब्रेक इवन पॉइंट आपका कितना है 10 लाख रुपए का, माइनस आपने किया कितना हुआ 5 लाख, और एक्चुअल सेल आपका 15 था तो 5 लाख डिवाइडेड बाई 15।
हम्म हम्म हम्म,
यहां से आप मार्जिन ऑफ सेफ्टी अपना निकाल सकते हो परसेंटेज वाइज, ठीक है।
जी। Yes yes yes.
Interpretation, a margin of safety of 25%, अगर आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी 25% है, means that the sales it can decline by 25%। आपका सेल अगर 25% घट भी जाए तो भी आपको फर्क उतना नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा हुआ before the company starts making losses, अगर 25% से नीचे होने लगा तो आपको जाकर के लॉस होगा, नहीं तो 25% तक आप अपना मार्जिन ऑफ सेफ्टी बरकरार रख सकते हो। आप समझ सकते हो कि उतना तक मैं चला लूंगा, ठीक है।
हम्म
तीसरा पॉइंट है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। सो ये एक तरीके से आप बोल सकते हो कि मैप टाइप का है, मैप नहीं चार्ट टाइप का है, चार्ट भी सही नहीं होगा, ग्राफ I guess वो ज्यादा सही वर्ड रहेगा, ठीक है। इंसिडेंस का मतलब क्या होता है कि कोई चीज का झुकाव किस तरीके से है, किसी चीज के तरफ आपका झुकाव, मतलब नॉट आपका, बिजनेस लैंग्वेज में अगर बात करें तो इंसिडेंस वो किस तरफ है।
हम्म।
तो इसको करते हैं, the angle of incidence shows the sensitivity of profits to change in sales volume, ठीक है। जैसे ही आपका सेल्स वॉल्यूम में किसी भी तरह का चेंज देखने को मिल रहा है तो प्रॉफिट को लेकर के आपका सेंसिटिविटी कैसा है, मतलब जो एंगल है, जो हम लोग चार्ट बना ग्राफ बनाते हैं, आपने सही नाम नहीं याद आ रहा मुझे, खैर कोई नहीं। जब भी हम लोग वो चार्ट बनाते हैं देखना वो ट्रायंगल शेप वाला जिसमें डिक्लाइनिंग या फिर अपराइजिंग हम लोग शो करते हैं किसी चीज को, तो वो एंगल जो है वो चेंज होता है। अगर आपका प्रॉफिट वॉल्यूम में चेंजेस देखने को मिलेगा तो डेफिनेटली आपका जो प्रॉफिट होगा उसमें भी चेंजेस देखने को मिलेगा, ठीक है। So the angle of incidence shows the sensitivity of profits, आपका प्रॉफिट्स का सेंसिटिविटी कैसे चेंज हो रहा है with the change in sales volume, ठीक है, वो ये दर्शाता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस दर्शाता है। It helps managers understand the impact of different scenarios on profitability. आपका प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर अलग अलग सिनेरियोज में किस किस तरह का जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस देखने को मिलेगा वो हम लोग को दिख जाता है, और ये हेल्प करता है मैनेजर्स को ये अंडरस्टैंड करने में कि क्या इंपैक्ट होगा अगर डिफरेंट सिनेरियोज में प्रॉफिटेबिलिटी आपकी डिफरेंट डिफरेंट हो तो।
ठीक है, इंपॉर्टेंस की बात करेंगे तो सिनेरियो एनालिसिस, सिनेरियो एनालिसिस मतलब अलग अलग सिचुएशन। अभी आपको ज्यादा, अभी Suppose seasonal है तो आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस पॉजिटिव में देखने को मिलेगा, आपको सही देखने को मिलेगा कि हर चीज जो है बढ़ा हुआ है।
Yes.
बट अगर अनसीजनल होगा तो फिर आपको लॉस देखने को मिलेगा। तो सिनेरियो is like situations. ठीक है, by altering the angle of incidence managers can evaluate various scenarios and their effect on profits. यहाँ पे ये लोग क्या कर रहे हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस में बदलाव ला रहे हैं, ये सोच करके कि इस सिनेरियो में क्या प्रॉफिट हमें देखने को मिल सकता है या कितना इफेक्ट जो है हमें हमारे प्रॉफिट के ऊपर देखने को हमें मिलेगा। तो सिनेरियो एनालिसिस हम लोग कर सकते हैं with the help of angle incidence. दूसरा है रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंस में, it aids in identifying how changes in sales और कॉस्ट can affect profitability. ठीक है, सो यहाँ पे वही उसी चीज को एक तरीके से एक्सटेंड किया गया है। It aids in identifying how change in sales, आपके सेल्स में बदलाव जो देखने को मिलेगा उसका इफेक्ट जो है आपका प्रॉफिटेबिलिटी पे क्या होगा, कैसा होगा, ये रिस्क मैनेजमेंट के तहत आता है। आप रिस्क में चेक करते हो कि कितना रिस्क आपको है अगर आपको सेल्स कम होने लगती है तो, है ना। तो जो अभी हम लोगों ने ऊपर में किया था उसी का एक्सटेंडेड वर्जन आप इसको बोल सकते हो, एंगल ऑफ इंसिडेंस, जिसके जरिए हमें ये सारा चीज पता चल रहा है। तो इसका दूसरा इंपॉर्टेंस है कि रिस्क मैनेजमेंट हम लोग कर सकते हैं with the help of angle of incidence. तीसरा है calculation. So angle of incidence अगर आपको कैलकुलेट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, arctan which is equals to change in profit divided by change in sales. ठीक है, तो ये आर्कटान एक तरीके से आप बोल सकते हो कि एक्रोनिम है, इसको नहीं भी याद करोगे तो चलेगा। इसका फॉर्मूला है change in profit divided by change in sales. ठीक है, तो जो परसेंटेज आपको निकल करके आएगा वो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस में दिखेगा, शो करेगा। इंटरप्रिटेशन क्या होगा, अ स्टीपर एंगल इंडिकेट्स, अगर एंगल स्टीपर होता है, एंगल तो देखना पड़ेगा मैप में बट कोई नहीं, अगर एंगल स्टीपर होता है which indicates higher profit sensitivity, जहां पे आपका जो प्रॉफिट सेंसिटिविटी है वो हायर होगा टू सेल्स चेंजेस। सेल्स में जैसे ही आपका बदलाव देखने को मिलेगा आपको प्रॉफिट भी बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर एंगल फ्लैटर होता है, फ्लैट है, बढ़ नहीं रहा है, तो उसका मतलब है कि जो आपका प्रॉफिट है वो ज्यादा नहीं हो रहा, आपका सेल्स वॉल्यूम में बदलाव हो रहा है लेकिन प्रॉफिट जो है आपको वहां पे ज्यादा देखने को नहीं मिलता, तो वो रेजिलियंस दर्शाता है। ठीक है, which suggest more resilience. इन चीजों को हम लोगों ने किया, इन तीन चीजों को। अच्छा, एक बात और चीज मैं बोलना चाहूंगा, एग्जाम में इस टॉपिक से रिलेटेड एक सम्स भी आ सकता है, तो हम लोग वो करेंगे किसी दिन, ठीक है ना, थोड़ा प्रैक्टिस कर लेंगे।
Yes.
और अगर सम्स नहीं आया तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा चांसेस हैं कि एग्जाम में आए, तो इस क्वेश्चन को पक्का मत छोड़िएगा, ये VVI में आ गया।
Yes sir. Important question.
ठीक है, very Very important question में ही आ जाएगा।
Okay sir.
So in summary, these metrics are valuable tools for managerial decision making. Managerial decision making में ये काफी इंपॉर्टेंट टूल्स हैं। The PV ratio helps assess profitability, है ना। पीवी रेशियो हेल्प करता है एसेस करने में कि कितनी प्रॉफिटेबिलिटी है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी कैसा है, margin of safety help करता है कि आपका रिस्क टॉलरेंस कैसा है, आप कितना रिस्क ले सकते हो, ठीक है। प्रॉफिट से ऊपर ब्रेक इवन पॉइंट से जितना ज्यादा होगा अमाउंट, उतना ज्यादा पूरा का पूरा ही आप उसका रिस्क ले सकते हो। तो रिस्क टॉलरेंस भी यहाँ से पता चल जाता है हम लोगों को। और साथ ही साथ एंगल ऑफ इंसिडेंस हमें ये बताता है कि सिनेरियो एनालिसिस होने पे, जब आप सिनेरियो एनालिसिस करोगे, डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में सिनेरियोज में चेक करने की कोशिश करोगे कि आपका प्रॉफिटेबिलिटी कैसा है, तो वो आपको हेल्प करता है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। So by understanding and improving these metrics, इन सब चीजों को समझना और इसको इंप्रूव करने से companies can make informed decisions. Company जो है एक ऐसा डिसीजन ले सकती है जहां पे उनको हर चीज की जानकारी है, है ना। कई बार डिसीजन का इम्पैक्ट जो है अनसर्टेन होता है। अनसर्टेन तभी होता है जब आपको ये नहीं पता होता कि जो आप डिसीजन ले रहे हो वो सही होगा या गलत होगा। पर अगर आपको ये इन तीनों की जानकारी हो, इन तीनों चीजों की अगर आपके पास जानकारी है, आपने एनालिसिस करके रखा है, तो जो भी आप डिसीजन लोगे वो इन्फॉर्म्ड होगा, आपके जानकारी के तहत होगा, और जो चीज जानकारी के तहत होती है वहां पे रिस्क, वहां पे लॉस होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। कंपनीज इसके बेसिस पे वो लोग जो है इन्फॉर्म्ड डिसीजंस लेती है to optimize their financial performance, ताकि वो अपने फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को ऑप्टिमाइज कर सके। Optimization is like maximum use, maximum efficiency पे काम करना, that is optimization, ठीक है। So optimize their financial performance and risk management, ठीक है। सो that's it, आज के लिए यही है। And we will do our next class maybe at the evening, but मैं उसके लिए इन्फॉर्म कर दूंगा व्हाट्सएप पे। आप लोग शाम में फ्री हैं आज?
Yes sir.
Okay then, तो मैं व्हाट्सएप पे इन्फॉर्म कर दूँ।
सर शाम में कब सर 8 बजे के बाद ही ना, I mean कहने मतलब 8:30 से सर।
ऑब्वियसली हाँ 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 हाँ, वो 8 बजे के बाद ही होगा, 7:30 8 जो टाइम है रहता है हम लोग का जनरली, उसी टाइम पे, ठीक है।
हाँ। Okay. Okay sir. Okay sir.
Okay Kishan, कोई क्वेश्चन इस टॉपिक में?
No sir.
इसको एक बार और रीड कर लीजिएगा, ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
Okay sir.
Okay then, और इसके ऊपर अगर हम लोग सवाल करते हैं तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा।
Yes sir.
सवाल हम लोग जल्दी ही करेंगे।
हाँ, एक और सर, एक बार सर प्रैक्टिकल जो हो जाएगा ना तो अच्छा लगेगा, विथ एग्जाम्पल।
हाँ हाँ, वही मैं बोल रहा हूँ कि सवाल इसके ऊपर कर लेंगे तो ज्यादा सही रहेगा। मैं कोशिश करता हूँ कि शाम में कराऊं।
तो ये ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली जो है ना माइंड में सेट हो जाएगा ना।
हाँ हाँ हाँ, सही बात है। ठीक है then, ठीक है गाइस, तो बाय, शाम में मिलते हैं।
Okay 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 sir, thank you.
Okay sir, bye.
Okay.